दिल्ली में माता मसानी चोकी बाबा को पुलिस ने बलतकार के गंफीर आरोप में गिरफतार कर लिया है बाबा के खिलाव एक महिला ने पूजा पाठ के नाम पर आश्रम में बुला कर रेप करने जैसे गंफीर घटना का आरोप लगाया है महिला के बयानों के अधार पर पुलिस ने कारवाई शुरू कर दी थी जिसके बाद आखरकार बाबा को गिरफतार कर लिया गया आपको बता दे कि महिला अपने समस्याओं को लेकर के बाबा के पास पहुँची थी जहां बाबा ने इससे पैसे भी एट लिये और उसे अकीला पाकर उसके साथ बलतकार भी किया पुलिस के सूतरों से मिली जानकारी के मताबिक दिल्ली के काकरोला गाउं में माता मसानी चौकी बाबा नाम से फीमस शक्स को पुलिस ने गिरफतार किया है आरूपी का असली नाम विनोद बताया जा रहा है जो कि कई दिनों से यहां पर रह रहा था पुलिस ने दिल्ली के द्वार का इलाके से आरूपी बाबा को गिरफतार किया है बताया जारा है कि एक 34 साल की पीडित महिला अपने पती के साथ बाबा की दर्बार कहुंची थी जिसके बाद पिडित महिला ने अपनी परिशानियां जब बाबा को बताई तो उसने विश्वास दिलाया कि वो सब कुछ ठीक कर देगा बाबा ने पिडित महिला को दिक्षा लेने के लिए कहा और उसके बदले में उससे 5 लाख रुपई की मांग की महिला और उसके पती ने बाबा पर विश्वास करके उसे पांच लाख रुपए दे दिये उसके बाद एक दिन दर्बार में महिला अकेली ही पहुँच गई और बाबा को परिशानिया बताने लग गई जिसके बाद महिला ने आरोप लगाया है कि बाबा ने उसे प्रिशाद के बहाने जहरीना पदार्थ खिला दिया और इसके बाद उसके साथ रेप जैसी खटना को अंचाम दिया क्या महिला के गंभीर आरोपों के बाद पुलिस तुरंत हरकत में आई और बाबा के दर्बार में जाने बाली अन्य महिलाओं से भी पूछताच की महिलाओं से पूछताच के दौरान पुलिस को और भी ऐसी महिलाएं मिली जिनके साथ बाबा ने यौन चूशन किया है महिलाओं का आरूप है कि बाबा रेप के बाद उन्हीं ब्लैक मील भी करते हैं जहां बताया गया है कि आरूपी विनूद उर्फ माता मसानी चौकी बाबा यूटुब पर काफी एक्टिव है और अपना एक चैनल भी चलाता है जिसमें वो आए दिन वीडियोज डालता है आपको बता दे कि बाबा ने अपने चैनल के बायों में लिखा है कि वो कोई धर्म गुरू और उपदिशक नहीं है वो सिर्फ देवी कालिका का एक शिश्य और भक्त है अगर आपको हमारे ये वीडियो इंफर्मेटिव लगा हूँ तेसे लाइक, कॉमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें साथे साथ हमारे चैनल के बाल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भुले ताकि इन फ्यूचर हम कोई भी वीडियो अपलोट करें उसका नोटिफिकिशन आप तक आसानी से पहुँचा है